Tecno Phone में फैक्ट्री डाटा रीसेट कैसे करेंगे आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, बहुत से लोगों ने कमेंट किया था, बहुत तो छोड़िए, एक बंदा है जो कि बार बार कमेंट कर रहा है कि मेरे फ़ोन में फैक्ट्री डाटा रीसेट करने का ऑप्शन नहीं है और उनका Tecno Phone, tecno का स्पार्क कुछ फ़ोन है, जैसे ही कुछ नाम था उनका मैं भूल चुका हूँ। तो ऐसे फ़ोन में जो फैक्ट्री डाटा रीसेट करने का ऑप्शन है नहीं आ रहा है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप कैसे फैक्ट्री डाटा रीसेट करेंगे और आपका कोई सा भी tecno का फ़ोन हो, सभी tecno के फ़ोन में आपको सेम ही सेटिंग मिलते हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। आप लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में सेटिंग एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। सेटिंग एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे, फिर आपको यहाँ पर नीचे की तरफ स्क्रॉल करके जाना है। और यहाँ पर मैं बता दूँ आपको कि tecno, इन्फिनिक्स, आईटेल इस तरह के तीनों तरह के डिवाइस में आपको सेटिंग सेम ही मिलते हैं। तो आप लोग किसी भी डिवाइस में कर सकते हो सेम वीडियो को देख करके, यानी कि इस वीडियो को देख करके। देखिए आप यहाँ पर आएंगे तो नीचे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है सिस्टम का। इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है, सिस्टम सेटिंग के ऑप्शन पर यहाँ पर क्लिक कर लेंगे। देखिए जितने भी tecno के फ़ोन है सभी में आपको सेम ही सेटिंग मिल जाएंगे। तो आप लोग कमेंट मत कीजिएगा कि मेरे फ़ोन में नहीं मिला, तो सभी फ़ोन में आपको मिल जाएंगे। देखिए यहाँ पर आएंगे, then आपको यहाँ पर क्लिक करने के बाद थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है। आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है। देखिए यहाँ पर यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल रहा है रीसेट ऑप्शन। इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है रीसेट ऑप्शन के ऑप्शन पर। फिर यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर चार और पांच ऑप्शन मिलते हैं। देखिए पहला डीआरएम रीसेट है, reset WiFi mobile and Bluetooth, फिर आपको रीसेट ऐप प्रेफरेंसेस, फिर आपको मिलता है रीसेट ऑल सिस्टम सेटिंग्स और लास्ट में आपको मिलता है फैक्ट्री डाटा रीसेट। यही आपका सेटिंग होने वाला है फैक्ट्री डाटा रीसेट के लिए, यानी कि अपने फ़ोन के ऑल डाटा को इरेज करने के लिए। तो आपको सिंपली इस फैक्ट्री डाटा रीसेट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर पता चल जाएगा कि आपका क्या क्या डिलीट होने वाला है। लाइक यहाँ पर आपको दिख सकता है लिखा हुआ मिल जाता है your Google account, system and app data and settings, downloaded apps, music, photos, other data, सभी डाटा यहाँ पर आपका डिलीट होने वाला है, कुछ भी आपके फ़ोन में नहीं बचेगा। और नीचे आपको दिख जाते हैं आपके कौन कौन से अकाउंट्स है जो कि आपके डिलीट होने वाले हैं। फिर आपको क्या करना होता है, यहाँ पर नीचे आपको रीसेट फ़ोन के ऑप्शन पर क्लिक करना होता है। यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर अपना फ़ोन का जो भी लॉक होगा इंटर करके कंफर्म करना है कि आप डिलीट करना चाहते हो, इरेज करना चाहते हो फ़ोन को। तो यहाँ पर आप पैटर्न को जैसे ही इंटर करेंगे उसके बाद आपका फ़ोन ऑटोमेटिक रिबूट होगा, रीस्टार्ट होगा, लॉक होके अनलॉक होगा, यानी कि स्विच ऑफ होके स्विच ऑन होगा और यहाँ पर सब कुछ इरेज हो जाएगा। तो इस तरह से आप लोग अपने Tecno Phone के अंदर फैक्ट्री डाटा रीसेट कर सकते हो। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।